विदिशा जिले के पठारी के नाम से बिकने वाला सीताफल एक ऐसा फल है जो बच्चे से लेकर बूढ़े जवान सभी को पसंद है, मगर उस फल को खुद पठारी वाले भी खाने को तरस रहे हैं। बहुत पहले की बात है, यहाँ से हर रोज कच्चे सीताफल के ट्रक भरकर दिल्ली, आगरा, भोपाल, इंदौर और अन्य जगह जाते थे, पर आज यह कंडीशन है कि देखने को भी नहीं मिल पा रहा है। पर भोपाल, मुंबई और अन्य शहरों में पठारी के नाम से आज भी सीताफल बिक रहा है। नगर के रहवासी जफर चाचा उम्र 70 वर्ष ने बताया कि पठारी में लगभग 15 से 20 वर्ष पहले पठारी सीताफल की बहुत बड़ी मंडी कहलाती थी। यहां से सीताफल ट्रक भराकर आगरा, दिल्ली, भोपाल, सागर, विदिशा और अन्य शहरों में भिजवाए जाते थे। पर आज यह स्थिति है कि धीरे धीरे सीताफल के पेड़ लुप्त होते गए। पहले क्षेत्र में सीताफल 20 से 50 की डलिया में बिकता था, आज वही सीताफल 300 से 1000 रुपया डलिया में बिक रहा है। इस बार बारिश के कारण 1-2 माह पहले ही सीताफल की फसल आ गई। विदिशा से आशीष तहले के साथ नेतराम साहू की रिपोर्ट।
अब के मंडी मानी जाती थी सीताफलों की पठारी, बहुत दूर दूर तक जाते थे सीताफल। आगरा है, दिल्ली है और मथुरा है, इधर सब जगह जाते थे। और <clears throat> सीताफलों की कसम जी लापरवाही से ये कटने मटने से सारे ख़त्म हो गए सीताफल। और का इधर बेरोजगारी आ गई सीताफलों में। कम से कम 2 महीने 2.5 महीने उनका धंधा चलता था। और अब जो नए नए पौधे लगे हैं, वो जल्दी पानी गिरा, बारिश होने से फसल आ गई तो बस वो जल्दी से उठा लिए आदमियों ने।
पिछले सीताफल की फसल अच्छी आती थी और दाम भी अच्छे मिलते थे। इस बार फसल 2 महीने पहले आ चुकी है, सीताफल के दाम नहीं मिल पा रहे।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news। हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।